मध्य प्रदेश राजस्थान तो भाई भाई ज्यसे हैं दोनों का कलर मिलता जुलता है भगवान श्रीकृष्ण राजस्थान के जिस रास्ते से मध्य प्रदेश रहे थे उस रास्ते को राजस्थान और मध्यप्रदेश सरकार बलकर श्रेक्रिष्ण पात्वे के रूप में विक्सित करेगी ये बात मुख्यमंत्री मोहन ग्यादर ने राजस्थान सीम भजनलाल शर्मा के साथ पार्वती काल सिंद्चंबल अंतर राश्तीर नदिलिंक पर योजना के कारियान वयन के दोरां पे की देखे एक खास खबा है मोहन और भजनलाल की जोड़ी ने कर दिया कमाल 20 साल से 8 के रिवर लिंक प्रोजेक्ट को अब मिली रफ्तार सीम मोहन बोली राजस्थान और मध्यप्रदेश दोनों हैं भाई भाई पारवती काल सिंद्चंबल का पानी अंपी और राजस्थान के किसानों को मिलेगा राजस्थान और मध्धिप्रदेश सरकार मिलकर बनाएगी श्रेकृष्ण पाथवे मध्धिप्रदेश और राजस्थान के बीच करीब 20 साल से 8 के रिवर लिंक प्रोजेक्ट को अब रफ्तार मिल गई है प्रोजेक्ट को लेकर दोनों ही राज्यों की सर्वकारों ने सयुक्त प्रयास शुरू कर दिये हैं भोपाल के कुशभाव ठाकरे सभागार में अमपी के सीम टॉक्टरण मोहन ग्यादव और राजस्थान के सीम भजनलाल शर्मा पार्वती काली सिंद चंबल अंतरराजी नदिलिंक परयोजना के कार्यान वयान के लिए सयुक्त पहल में शामल हुए सीम यादव ने कहा कि प्रधान मंत्री जी की ये सोच रही है कि राज जी अपने मसलों को खुद सुलचा है बड़ा मसला जल के बढ़वारे का है हम ये बात मान कर चलें कि छोटे मोटे इश्यूस हैं तो उनका समाधान कर लेंगे मध्य प्रधेश राजस्थान तो भाई भाई जैसे हैं दोनों का कलर मिलता चुलता है हम देखते थे कि पानी बारिस होती थी लेकिन वो पानी पूरा का पूरा हिंद मासागर के अंदर पहुंच जाता था कई उपका ठीक प्रकार से उप्योग भी नहीं होता था बारिश के समय हम देखते हैं कि पानी नदियां उफान पर रहें वो पूरा पानी चला जाता था निस्वत रूप से हम बरसाथ के पानी जो नदियों के मात्यम से हमारे उस किसान को मिले हमारी योजना के मात्यम से उस किसान को भाइदा हो जनता को सुत और अच्छा पीने को पानी मिले इस योजना से दोनों पिर्देसों की जो बोगोले की स्थिती है निस्वत रूप से उसका काम आगे बढ़ेगा और पीने का पानी भी मिलेगा और किसान के लिए सिचाई का पानी भी मिलेगा दोनों राज़्यों के बीच इस योजना से घहरा रिस्ता भी इस्तापित होगा मुझे पता है राजस्तान में जो परंपरा हैं वो ही मद्द प्रदेश के अंदर है राजस्तान के M. भजनलार शर्मा ने कहा कि आएमपरा राजस्तान दोनों ही ऐसे प्रदेश हैं जिनके पास समीन है नेकिन सिचाई के साधन कम हैं ये योजना ऐसी है कि दोनों ही राज़्य मिलकर इसे आगे बढ़ाएंगे और ये योचना इतनी बड़ी है कि राजस्थान के लगबग 13 जिले इसमें आ रहे हैं और करीब मध्य प्रदेश के भी इतने ही जिले इसमें आते हैं जहां से चाय की सुविधा मिलेगी करके जो जल का बटवारा होता है बड़े पेमाने पर नजियों से बहने वाला जल लोगों की जिंदगी में काम आए उससे बदलाव आए और मुझे इस बात की प्रसंदता है कि जैसे हमारी सरकार बनी और सरकार बनने के बाद मानी भजलाल जी और हम लोग मिले थे जनवरी 28 28 तर जनवरी को और उस समय आप आपने और हमने एक विशाई निकाला कि यहार हमारे अधिकारियों के लेवल पर बड़े पेमाने पर इसकी आउशक्ता तो है कि राजस्थान के अंदर यहां से बहके जाने वाली तीनों नदिया चंबल काली सिंद पारवती इन तीनों की ज उन इसू को समाधान कर लें और नाकिवल पानी जब बैठें बात करने निकले तो चंबल यह पीके सी योजना जिसको पारवती काली सिंद चंबल योजना केते हैं यह तो होने की बात हुई सही और भी बहुत सारे विशे हैं जिन विश्यों में एक तरह से माना जाता कि रा आज काई है जो खास करके बढ़ा हमरा मूह भी बात में अपने अस्तर पर कर लेंगे हमको कोई प souvent कर दोनों राज्यों के मुख्यमंद्रिन ने कहा कि भगवान श्रीकिश्न शिक्ष्वाले ने जिस रास्ते से MPI थे उससे रास्ते को दोनों राज जी मिलकर श्रीकृष्ण पाथवे के तौर पार विक्सित करेंगे उनकी रचनाओं के साथ जो लीलाएं उनने की होगी वो प्रत्यक लीलाओं का तीर्थ बने इसलिए भगवान राम पदगमन की योजना जो बनी थी उसी प्रकार से भगवान कृष्ण की पदगमन की योजना के समान उनका पाथे ही बने और परस पर भगवान कृष्ण के कित नियुक्त बात होई थी औरने का वंदे भारत मेट्रों के नाम से आप भी सर्कुट बना सकते तो रेल बे ट्रेक तो हम तो जब भी दिल्ली जाते हैं अगर मालवा से तो कोटा से बिना पास करे जाई सकते हैं वो तो रास्ते में ही है तो राजस्थान से पार हो करके जाने आने में लेकिन यह जो नजदी की जो ऐसी बड़ी संभावना परेटन को ले करके और दो उंकारेश्वर और महाकालेश्वर अपने पास है भविश्य में अभी हमने यहां हेली सर्फ हेलिकाप्टर इसका भी संभावना देख रहा है कि हम आपस में एक दूसरे को जोड़ करके बड़े पेहमाने पर क्योंकि परेटन केवल मन या अपनी थोड़ी बहुत अपने मन की सांती के लिए नहीं है इस बड़े पेहमाने पर कई सारे छेत्र में रोजगार पेदा करने के लिए एक तर आप मिलता है तो इस तरह से भी आगे बढ़ने की जर्वत है मेरे से मानिय हमारे मत्प्रदेश के मुक्मंत्री जी ने कहा था कुछ योजना ऐसी है जो राजिस्तान और मत्प्रदेश उनको एक साथ अगर करेगा तो इससे बहुत बड़ा फाइदा होगा जिस तरह से भग मैं भी जब मौन जी ने इस बात को मेरे को कहा कि भगवान कृष्ण भी मत्प्रदेश में आये थे क्यो ना कृष्ण पत्वी बने एक भहुत अच्छा सुजाब उनकी तरव से आया हम कह सकते हैं कि निश्वत रूप से राजिस्तान और मत्प्रदेश को भगवान जिस तरह से वो उज्जेन के अंदर पढ़ने के लिए आये थे संदीपन गुरूजी के आस्रह में आये थे वो मत्रा से चले थे और यहां आये थे निश्वत रूप से एक अच्छा और घहरा अगर इस काम कोम करेंगे तो दोनों राज्जों का एक अच्छा रिस्था भी बनेगा कौल मिलाकर सीम मोहन ग्यादव और सीम भजन लाज शर्मा की जोड़ी मिलकर राजस्तान और मद्धिप्रदेश के किसानों के साथ साथ भगवान श्री क्रश्न के भक्तों को भी बड़ी सौकात देने वाली है विरोष रिपोर्ट अम्पी न्यूज भुपार